नमस्कार दोस्तों, StudyIQ पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, पिछला साल जब खत्म हो रहा था 2020 के एंड में, आप देख सकते हैं इंडियन एक्सप्रेस की ये न्यूज़ है, Lab Grown Meat एक बार सुर्खियों में आया था। और असल में सुर्खियों में ये इसलिए रहा बिकॉज सिंगापुर में इसको क्लियरेंस दे दी गई थी एंड इसके साथ ही Singapore also became the first country in the world जहां पर कि इसको रेगुलेटरी अप्रूवल मिल चुका है। इसी के संदर्भ में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं कि असल में ये Lab Grown Meat क्या होता है, कैसे बनाया जाता है, क्यों इसको जो है बनाए जाने की बात चल रही है एंड और भी कई सारे सवाल हैं जिसका जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। अपनी क्वेरीज को याद रखिएगा, आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। StudyIQ ऐप को डेफिनेटली डाउनलोड कर लें और आज ऐप पे चल रही जो रिपब्लिक डे सेल है इसका आखिरी दिन है। ये 26 जनवरी तक वैलिड थी, ये उसका आज आखिरी दिन है। यदि आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं जो कि 2021 जून में रखा गया है तो इस कोर्स को बाय करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को डिस्कस किया है। It is better than any test series, क्योंकि जो पुराने साल के पेपर्स हैं आपको काफ़ी अच्छे तरीके से बताते हैं कि आपको आने वाले ईयर्स की तर-, के लिए किस तरीके से प्रिपेयर करना है। और इसको आप एक्स्ट्रा डिस्काउंट ले सकते हैं, ये वाला कोड इस्तेमाल कर सकते हैं, राइट। सो अगर आप अपीयर कर रहे हैं तो इस कोर्स को, अ, बाय करना ना भूलें और याद रखिए आज आखिरी दिन है, so you must go to the app and purchase the course. खैर स्टार्ट करते हैं वीडियो को। एंड बिफोर वी बिगिन सबसे पहले एक नॉमेनक्लेचर मैं आपके साथ क्लियर करना चाहता हूं। देखिए, हमने वीडियो की शुरुआत में कहा था कि ये Lab Based Meat या फिर Lab Grown Meat है, लेकिन इसके कई सारे टर्म्स हैं जो कि आज की डेट में दुनिया में चलन में चल रहे हैं। और ये जो साइंटिफिक कम्युनिटी है, इनफैक्ट कई सारे, अ, जो स्टार्टअप्स हैं, कई सारे बिजनेसेस हैं, हर एक कंपनी ने इसका अपना अपना अलग से नाम दे रखा है। तो इसी के आधार पर हम आपको बताने वाले हैं कौन से कौन से नाम हैं जो कि आपको आज की डेट में देखने को मिल जाते हैं with respect to lab grown meat. सबसे कॉमन नाम जो साइंटिफिक, अ, जो साइंटिफिकली भी माना जाता है दैट इज cultured meat, क्योंकि आप इसको असल में लैब में एक कल्चर के माध्यम से ग्रो कर रहे हैं। इसके बाद कुछ कंपनीज हैं जो कि इसको हेल्दी meat बोलती हैं, कुछ कंपनीज हैं इसको स्लॉटर फ्री meat बोलती हैं, क्योंकि जैसा नाम है Lab Grown Meat तो इसमें आप किसी जानवर को मार नहीं रहे हैं, इसलिए स्लॉटर फ्री meat भी है। कुछ कंपनीज इसको इन विट्रो meat बोल रही हैं, इन विट्रो बिकॉज आपने इसको एक लेबोरेटरी कंडीशन में बनाया है और इसलिए इसको इन विट्रो meat कहा जाता है, जैसे इन विट्रो और इन वीवो होता है। वैसे वैट ग्रोन meat है, Lab Grown Meat है, सेल बेस्ड meat है, ये भी बहुत कॉमन नाम है और ये भी कई सारी साइंटिफिक कम्युनिटीज में काफ़ी ज़्यादा नाम कॉमनली माना जाता है, बिकॉज असल में जो Lab Grown Meat है ये स्टेम सेल्स के माध्यम से ही बनाया जाता है। कुछ कंपनीज इसको clean meat के नाम से भी मार्केट कर रही हैं, वो बोलती हैं कि clean meat है क्योंकि इसमें आपको किसी प्रकार का जो जानवर का कोई और, हम कह सकते हैं खून का कंपोनेंट या फिर किसी और तरह की चीज़ का कंपोनेंट नहीं देखने को मिलता है तो clean meat है। और ऑब्वियसली क्योंकि आप किसी जानवर को हर्ट नहीं कर रहे हैं तो उस माध्यम से भी clean meat है। देन कल्टिवेटेड meat है क्योंकि आप इसकी कल्टिवेशन कर पाते हैं, it is almost like agriculture की आपने एक चीज़ को बीजा और वहाँ से आपका जो meat बन के आ गया। देन सिंथेटिक meat है। सो कई सारे नाम हैं जो कि इसके लिए यूज़ हो रहे हैं, लेकिन आपको समझना ये है कि ये सभी के सभी जो नाम हैं ये असल में सभी के सभी नाम Lab Grown Meat के लिए ही इस्तेमाल किए जाते हैं। नाउ ये चर्चा में क्यों था? बिकॉज जैसा कि मैंने आपको बताया, सिंगापुर दुनिया की पहली कंट्री बनी जहां पर Lab Grown Meat को अब अप्रूवल दे दिया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर जो ये कंपनी है असल में यूएस बेस्ड एक बहुत बड़ी कंपनी है जिसका नाम है ईस्ट जस्ट, I am sorry, इसका नाम है ईट जस्ट, ठीक है। तो ईट जस्ट के नाम से जो ये कंपनी है ये यूएस बेस्ड कंपनी है और इस कंपनी को अप्रूवल मिला है by the Singapore food agency so that ये कल्चर्ड चिकन को सिंगापुर में अब बांट सके। The company has announce the product will be manufactured with local partners under its new brand good meat. तो ये इसको गुड meat कह रहे हैं, ये भी इसका नाम है जो कि आज आपको शायद देखने को मिल सकता है। आप यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि इस न्यूज़ की कवरेज ऑब्वियसली न्यूज़ एजेंसीज ने तो करी ही है, लेकिन कई सारे जो बिजनेस न्यूज़पेपर्स हैं या, या फिर जो टेक न्यूज़पेपर्स हैं वो भी इसको कवर कर रहे हैं, बिकॉज ये अब ऐसा माना जा रहा है कि आगे जाके दुनिया भर के कई सारे स्टार्टअप्स हैं जो कि इस सेगमेंट में प्रवेश कर सकते हैं। आप देख सकते हैं टेक क्रंच की ये न्यूज़ है, eat just to sell lab grown meat in Singapore after gaining world's first regulatory approval. उसके बाद इकोनॉमिक टाइम्स का ये खबर भी आप देख सकते हैं, ये भारत का जो खबर है, इन्होंने कहा है investors are betting on startups making lab grown meat, कि अब जो निवेशक हैं उनको लग रहा है कि आने वाले जो स्टार्टअप्स हैं वो शायद Lab Grown Meat में एंट्री ले सकते हैं, तो इन्वेस्टर्स इस चीज़ को लेके भी काफ़ी ज़्यादा होपफुल हैं। ऑल्सो बताना चाहूँगा, ये अगेन ये जस्ट कल ही की न्यूज़ है जो आपके सामने हम पेश कर रहे हैं। Lab grown meat receives 3.7 million boost from Spanish government. तो जो स्पेन की गवर्नमेंट है वहां भी आप देख सकते हैं कंपनी है बायोटेक फूड्स के नाम से, जिसको कि 5.2 मिलियन यूरोज अप्रॉक्सीमेटली 6.3 मिलियन डॉलर्स जो हैं इसके लिए काफ़ी ज़्यादा फंडिंग असल में स्पेनिश गवर्नमेंट ने दी है। सवा सवा पाँच मिलियन यूरोज में से साढ़े तीन पौने चार मिलियन यूरोज के आसपास का जो बूस्ट है वो असल में स्पेनिश गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया है। तो all in all one thing is clear कि ये एक ऐसा आइडिया है, ये एक ऐसी चीज़ है जो कि आज की डेट में दुनिया में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रही है। धीरे धीरे हम देख रहे हैं कई सारे देश हैं जो कि इसको अडॉप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। अब हम समझ लेते हैं कि असल में ये होता क्या है। सो बेसिकली cultured meat एक ऐसा meat है जिसको कि आप इन विट्रो सेल कल्चर के माध्यम से बना रहे हैं ऑफ द एनिमल सेल्स, यानी कि आपने एक एनिमल का सेल लिया, उसके सेल्स को कल्चर किया, उसके माध्यम से आपने उसको बनाया। इसमें आप किसी जानवर को मार नहीं रहे हैं, किसी जानवर का स्लॉटर नहीं कर रहे हैं। cultured meat फॉर एग्जाम्पल अगर आपको और इसको आसानी से समझना है तो देखिए एक रीजनरेटिव मेडिसिन होती है। रीजनरेटिव मेडिसिन में आपने कई सारे एग्जाम्पल सुने होंगे स्किन ग्राफ्टिंग का, जैसे मान लीजिए किसी इंसान का कोई अंग टूट जाता है तो ऑर्गन्स के केस में हमने जो आर्टिफिशियल ऑर्गन्स लगाए जाते हैं तो वहाँ पर भी ऑलमोस्ट सेम चीज़ का इस्तेमाल होता है। उसका भी जो बेसिस होता है that is something called as stem cells. उसी के माध्यम से हम cultured meat को प्रोड्यूस करते हैं और very very similar to that जिसमें हम टिश्यू इंजीनियरिंग टेक्निक्स इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल वही टेक्निक्स को इस्तेमाल करते हुए हम cultured meat को बनाते हैं। जो ये कॉन्सेप्ट है ये असल में एक इंसान है जिसका नाम है जेसन मैथनी, इन्होंने सबसे पहली बार इसको प्रचलित किया था, अर्ली टू थाउजेंड्स की बात है, लेकिन ये कॉन्सेप्ट ऑलमोस्ट 10 साल तक काफ़ी हद तक डॉर्मेंट रहा। आई थिंक 2012 या 13 की बात है जब पहली बार इस कॉन्सेप्ट को टीवी पे लाया गया था और कुछ फूड टेस्टर्स थे जो कि टेस्ट कर रहे थे कन्वेंशनल meat एक तरफ और cultured meat एक तरफ, और बता रहे थे कि दोनों के टेस्ट में कितना फ़र्क है। तो इवन दो अर्ली 2000 में ये कॉन्सेप्ट सामने आ चुका था, लेकिन इसका जो हम कह सकते हैं कि पब्लिक के पास आना ऑलमोस्ट 10-12 साल लग गए जब ये पहली बार पब्लिक के सामने आया है। इसको हम थोड़ा सा और इसकी बनाने का जो प्रोसेस है उसको और सिंप्लीफाई करना चाहते हैं। इसके लिए ये वाला स्कीमेटिक आप देख सकते हैं। सबसे पहले क्या किया आपने, टिश्यू लिया एनिमल से, ठीक है। इस टिश्यू में जो आपने एनिमल से लिया है, इसमें ध्यान रखेंगे हमने एनिमल को मारा नहीं है, उसको स्लॉटर नहीं किया है, केवल एक छोटा सा टिश्यू उससे लिया है और इस टिश्यू से हमने स्टेम सेल्स को एक्सट्रैक्ट कर लिया है। वंस हमने स्टेम सेल्स को एक्सट्रैक्ट कर लिया, उसके बाद हम उन स्टेम सेल्स को मसल फाइबर्स में ग्रो करते हैं इन अ बायोरिएक्टर। और ये थोड़ा सा स्लो प्रोसेस होता है, हम धीरे-धीरे इसको मसल फाइबर्स जब ग्रो करते हैं और लगभग माना जाता है कि इसमें 20,000 के आसपास मसल फाइबर्स बन जाते हैं। वंस मसल फाइबर्स बन जाते हैं उसके बाद आप उसको किसी भी तरह के फूड प्रोडक्ट में प्रोसेस कर सकते हैं, which includes burger patties. So burger patty के अंदर जो चिकन पैटीज होती हैं वो सब चीज़ें आप बड़ी आसानी से एक लेबोरेटरी में बना सकते हैं। ये वाला प्रोसेस है जो कि बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको समझाता है कि किस तरीके से Lab Grown Meat को आप लैब में उगा सकते हैं। ना बड़ा सवाल ये आता है कि why the need of it, कि जब ऑलरेडी एक कन्वेंशनल meat इंडस्ट्री आपकी चल रही है तो हमने Lab Grown Meat का जो एक आइडिया है इसको सामने हम क्यों लेकर आए। देखिए, सबसे पहले तो इसमें बहुत बड़ा जो योगदान है ये कहीं ना कहीं कोविड नाइन्टीन की महामारी का भी है। कोविड नाइन्टीन महामारी माना जाता है कि ये शायद किसी ना किसी जानवर से ही फैली है। सो जिसके चलते जो जूनोटिक डिजीजेज हैं इसके चलते लोगों में बहुत ज़्यादा डर बन चुका है। स्पेशली अगर आप देखें अफ्रीकन स्वाइन फीवर, उसके बाद जो एवियन इन्फ्लुएंजा है, इवन अगर आज की डेट में हम बर्ड फ्लू की बात कर रहे हैं जो कि भारत में है, तो कहीं ना कहीं ये डर रहता है कि कहीं किसी जानवर से कोई बीमारी इंसानों में ना आ जाए या फिर किसी जानवर की वजह से कोई महामारी ना बन जाए, ठीक है। तो ये वाला जो डर था इसको कहीं ना कहीं कॉम्बैट करने के लिए हमारा एक कोशिश थी कि हम Lab Grown Meat को शुरू करें। सेकेंडली, एक प्रॉब्लम ये भी रहती है कि जब जानवरों को स्लॉटर हाउसेज में मारा जाता है तो आई एम श्योर अगर आपने देखा नहीं होगा तो सुना तो ज़रूर होगा कि जो स्लॉटर हाउसेस की जो कंडीशंस होती हैं, जिनको कि हम अगर देखें तो वहाँ पे साफ़ सफाई बहुत कम होती है। Meat पैकिंग फैक्ट्रीज़ हैं, वहाँ पर भी साफ़ सफाई इतनी ज़्यादा नहीं होती है। तो वहाँ पर जो कंटामिनेशन होने का जो चांसेस हैं बाय सैल्मोनेला या फिर ई कोलाई जैसे बैक्टीरिया, ये भी काफ़ी बढ़ जाता है, जो चीज़ आपको Lab Grown Meat में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलती है। थर्डली बात करें तो एक होता है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस। नॉर्मली क्या है कि कई सारे एनिमल्स को स्लॉटर करने से पहले उनको कुछ एंटीबायोटिक्स दे दी जाती हैं, ठीक है, जो कि आपको ऑब्वियसली Lab Grown Meat में नहीं देखने को मिलेगा बिकॉज आप यहाँ पे सब कुछ स्टेम सेल से कर रहे हैं। जब एंटीबायोटिक्स दिए जाती हैं तो उसके बाद एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की प्रॉब्लम आती है, जो कि अगेन पब्लिक हेल्थ के लिए काफ़ी बड़ा मुद्दा बन सकती है। केवल इतना ही नहीं, ये तो हमने केवल बातें बताई जो बीमारियों से जुड़ी हुई हैं। इसके साथ भी अगर आप देखें कि जो एक्सेस है, कितने लोग हैं जो कि इस पर्टिकुलर meat को एक्सेस कर सकते हैं। अभी क्या है, जो कन्वेंशनल meat इंडस्ट्री है उसमें सीमित है, राइट। लेकिन अगर आप एक ऐसा ऑल्टरनेटिव बना रहे हैं जो कि शायद सस्ता भी हो तो it can feed a lot more people. Further बात करें, इसका जो एनवायरमेंटल इम्पैक्ट है वो भी काफ़ी कम है। आपको मालूम होगा अगर आपको एक किलो ऑफ meat बनाना है तो उसके लिए लगभग 9000 लीटर ऑफ वाटर लग जाता है। ये पूरी की पूरी एक साइकिल होती है, अगर आप उसको समझें तो यू विल रियलाइज कि it is actually very very costly to create one kilo of meat. अगर हम एनवायरमेंटल कॉस्ट की बात करें एज कंपेयर टू अगर हम cultured meat की बात करते हैं तो वहाँ पे केवल आपको 94 लीटर्स ऑफ meat ऑफ वाटर चाहिए। ये कुछ फिगर्स हैं जो कि साइंटिफिक कम्युनिटी ने सामने रखी हैं, जो कि अगेन बताती हैं कि ये भी कुछ बड़े-बड़े कारण हैं जिसकी वजह से जो cultured meat का जो आइडिया है ये सामने आया है, राइट। इसके अलावा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट है, बहुत ही ये रिसेंट इंस्टीट्यूट है जो सामने आया है, गुड फूड इंस्टीट्यूट। ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि यूएसए में स्थापित करी गई थी 2016 में। इसके बारे में आपको बताऊंगा मैं ब्रीफली, लेकिन इनकी रिपोर्ट भी ये कहती है कि अगर हम कन्वेंशनल meat और cultured meat को कंपेयर करते हैं तो दोनों में जो लैंड यूज़ का फ़ायदा है वो भी हमें 95% का मिलेगा, जो क्लाइमेट चेंज की वजह से उत्सर्जन हो रहे हैं उसमें भी कटौती देखने को मिलेगी, जो न्यूट्रिएंट पोल्यूशन हो रहे हैं उसमें भी कटौती देखने को मिलेगी। सो इतना ज़्यादा एनवायरमेंटल कॉस्ट है जो कि हम कन्वेंशनल meat के चलते दे रहे हैं, जो कि हमें कल्टिवेटेड meat ऑफर कर सकता है। गुड फूड इंस्टीट्यूट क्या चीज़ है? गुड फूड इंस्टीट्यूट असल में एज आई टोल्ड यू एक non profit international non profit institute है जो कि वॉशिंगटन डीसी से ऑपरेट करता है। अभी 2016 में इसको बनाया गया by somebody called as Bruce Frederick. और इनका मेन काम क्या है, इनका मेन उद्देश्य क्या है कि ये प्लांट बेस्ड ऑल्टरनेटिव्स को प्रमोट करते हैं और किन किन ऑल्टरनेटिव्स के मतलब किन किन के खिलाफ, किन किन के विकल्प, meat हुआ, डेयरी हुआ, एग्स हुआ, इन सब चीज़ों को ये प्रमोट करते हैं। इवन ये कल्टिवेटेड meat को भी प्रमोट करते हैं। और ये सभी जो ऑल्टरनेटिव्स हैं ये बेसिकली लड़ना चाह रहे हैं अगेंस्ट कन्वेंशनल एनिमल एग्रीकल्चर। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट मूवमेंट है, आपने सुना होगा, ये भी एक तरह की एक एनजीओ ही है, एनजीओ एनपीओ है, जिसमें ये पेटा के नाम से आपने सुना होगा, एथिकल ट्रीटमेंट ऑफ एनिमल्स के लिए एक सोसाइटी बनी हुई है। कई सारे भारतीय भी इसको प्रमोट करते हैं, कई सारे भारतीय सेलिब्रिटीज़ भी हैं जो कि इसके साथ जुड़े हुए हैं। So almost very similar to PETA, Good Food Institute GFI के नाम से है, जो कि आज की डेट में Lab Grown Meat को प्रमोट करने के लिए काफ़ी कोशिश कर रहा है। इनफैक्ट इन्हीं की एक रिपोर्ट है जिसके अनुसार इन्होंने बताया कि 2019 के अंत तक दुनिया भर में कम से कम 55 कंपनीज ऐसी हैं जो कि कल्टिवेटेड मीट प्रोडक्ट्स के ऊपर अपना ध्यान लगा रही हैं। और ये कंपनीज जो हैं आप देख सकते हैं इसराइल में, टर्की में, स्पेन में, नीदरलैंड्स में, फ्रांस में, यूएस में और इवन भारत के नई दिल्ली में एक कंपनी है clean meat के नाम से जो कि कल्चर्ड चिकन को बनाने की कोशिश में लगी हुई है। So all in all as we can see, इसका जो ट्रेंड है, इसका जो आ, हम कह सकते हैं इसको लेके जो एंथुजियाज्म है वो काफ़ी बढ़ रहा है। कहाँ तक पहुँचा है ये अभी हम नहीं कह सकते, बिकॉज अभी केवल सिंगापुर है जिसने कि इसको रेगुलेटरी अप्रूवल दिया है। अगर आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा है कि when will this be widely available, तो देखिए अभी कहना मुश्किल है। Singapore is the only country जिसने कि ये कदम उठाया है और उसको भी उन्होंने बहुत बड़े लेवल पे नहीं उठाया है। There are very few restaurants in Singapore जो कि इसको ऑफर कर रहे हैं। अभी भी बहुत सारी मुसीबतें हैं, बहुत सारी मुश्किलें हैं जिनको जब तक हम ओवरकम नहीं कर लेते इसको वाइडली अवेलेबल नहीं करवा सकते हैं। ऑब्वियसली कुछ दिक्कतें इसमें साइंटिफिक परफेक्शन को लेकर हैं, जो लेबोरेटरी में आपने उस प्रोसेस को अभी तक परफेक्ट नहीं किया है। साथ ही में केवल वही दिक्कतें नहीं हैं, मतलब एक साइड तो सप्लाई की दिक्कत है, लेकिन डिमांड के साइड से भी दिक्कतें हैं कि कंज्यूमर मिसट्रस्ट है कि लोग इसको वाकई में एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे। उनको अगेन लग सकता है कि शायद इसकी वजह से कोई और बीमारी हो सकती है, right. Then producers of alternative meats will face resistance from traditional meat producers. इसको लेकर भी कई सारी दिक्कतें हैं जो कि आज की डेट में हम इसको पॉलिटिकल दिक्कतें कह सकते हैं जो कि देखने को मिल रही हैं। सो, जब तक ये चीज़ें क्लियर नहीं होती हैं तब तक this thing will not be widely available. एक और सवाल जो कि शायद आपके दिमाग में आ सकता है जिसको मैं आंसर करना चाहूँगा कि इसका न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो किस हद तक सिमिलर हैं कन्वेंशनल मीट को लेके, तो अगेन इसके ऊपर भी रिसर्च जारी है, अभी तक चीज़ें क्लियर नहीं हुई हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आई एम श्योर आपने काफ़ी कुछ जाना होगा, एक काफ़ी नया आइडिया है Lab Grown Meat. आपसे लेता हूँ विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.